हेलो एवरीवन, चलो बच्चे, अच्छा हमने आपका इनकम टैक्स में हेड्स ऑफ इनकम हमने सारे डिस्कस कर लिए। अब कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स हमारे इनकम टैक्स में है वो करना शुरू करेंगे। चलो बेटा चैप्टर 8 पे आओगे, नाम है चैप्टर 8 का Clubbing of Income. बहुत सिंपल सा छोटा सा चैप्टर है, जरा देखना। इसमें ना हमारे पास सबसे पहला है Sec 60, जो क्या कहता है, income transferred without transfer of assets. आ जाओ, चलो बेटा करना शुरू करते हैं। हमारे पास सबसे पहला सेक्शन Sec 60 है। अच्छा, और ये Sec 60 किसके बारे में है? Transfer of income, transfer of income without transfer of assets. Transfer of income without transfer of assets. एक रीडिंग मार लें जल्दी से पहले, फिर हम समझते हैं कहता क्या है। देखो वो कह रहा है if a person transfers income to another person without transfer of assets from which income arises, then such income shall be taxable in the hands of the transferor. देखो मैं आपको एग्जांपल से पूरा केस समझाऊंगा, समझना। एग्जांपल देखो बेटा, अच्छा अज्यूम करो एक पर्सन है मिस्टर ए, ठीक है, और उसकी वाइफ है मिसेस ए। बात समझना सब। पता है जो मिस्टर ए है ना, वो करंटली कहीं पर जॉब कर रहा है जहां पर उसे सैलरी सपोज 15 लाख पर एनम उसे सैलरी मिल रही है, ठीक है। अब पता है क्या, सुनो, और रही बात, चलो मैं अगर मिसेज ए की भी बात कर लूं, मिसेज ए एक हाउसवाइफ है और मिसेज ए की इनकम निल बटा निल है, ठीक है, मतलब मिसेज ए कोई इनकम एज सच नहीं कमाती है। अब पता है हुआ क्या, देखना। अब ना ये जो मिस्टर ए है ना, इसके नाम पे, इसके नाम पे एक हाउस प्रॉपर्टी भी है, मिस्टर ए के नाम पे एक हाउस प्रॉपर्टी भी है जहां से रेंटल इनकम, जहां से income suppose 5 lakh rupees per annum की इनकम जहां से आती है, जहां से इनकम कितनी आती है, 5 लाख रुपीस पर एनम की इनकम आती है। पता है आप क्या, सुनो, अब जो ये मिस्टर ए है ना, ये क्या सोच रहा है, ध्यान से सुनना। मिस्टर ए पता है क्या सोच रहा है कि मैं करंटली जॉब कर रहा हूं जहां पर मैं कमा रहा हूं 15 लाख रुपए पर एनम, मतलब मैं ऑलरेडी मैं 30% के टैक्स ब्रैकेट में मैं ऑलरेडी हूं, ठीक है। तो इस 15 लाख पे मैं ऑलरेडी कितने परसेंट टैक्स ब्रैकेट में हूं, 30% टैक्स ब्रैकेट में हूं, 10 लाख से ऊपर 30% लगता है, तो मैं ऑलरेडी 30% के टैक्स ब्रैकेट में हूं। अब सुनो, अब मिस्टर ए को क्या लगता है कि यार ये जो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है 5 लाख रुपए, अगर इस इनकम को मैं अपनी ही इनकम में शामिल कर लेता हूं, अगर मैं इस हाउस प्रॉपर्टी की इनकम को अपनी इनकम में शामिल कर लेता हूं, तो मैं ऑलरेडी 30% के टैक्स ब्रैकेट में हूं, तो मुझे इस इनकम पे भी बताओ क्या देना पड़ जाएगा, 30% का टैक्स देना पड़ जाएगा। यानी बताओ 5 लाख पे 30% मतलब 1.5 लाख रुपए तो सीधा सीधा टैक्स में चला गया, प्लस बेटा सेस भी तो देगा, 4% का सेस दे देगा। यानी देखा जाए ना, देखा जाए तो उसे इस हाउस प्रॉपर्टी की इनकम पे 1,50,000 टैक्स का और उस पे 4% यानी 6,000 का सेस, मतलब टोटल बेटा उसे देना पड़ जाएगा सरकार को 1,56,000 रुपए, ये उसे देना पड़ जाएगा अगर, अगर वो इस इनकम को अपने हैंड्स में शामिल करता है, अगर वो इस इनकम को अपने हैंड्स में शामिल करता है। तो अब पता है वो क्या चाहता है, वो किसी तरीके से ना, सुनो, जो मिस्टर ए है वो किसी तरीके से ना ये टैक्स सरकार को देना नहीं चाहता, मतलब वो करना चाहता है टैक्स का इवेजन, वो टैक्स की चोरी करना चाहता है बेटा मिस्टर ए, ठीक है। अब उसने चोरी करने का बेटा तरीका क्या सोचा, सुनो, अब उसने चोरी करने का तरीका क्या सोचा, उसने ना एक गिफ्ट डीड बनाई, क्या बनाई? एक गिफ्ट डीड, या मैं चलो सिंपल बोलता हूं, उसने एक डीड बनाई, ठीक है, और उसने अपनी डीड में लिखा कि आज से, आज से इस हाउस प्रॉपर्टी से आने वाली इनकम, आज से इस हाउस प्रॉपर्टी से आने वाली इनकम मेरी नहीं होगी, आज से इस हाउस प्रॉपर्टी से आने वाली इनकम मेरी वाइफ की होगी। तो उसने बेसिकली डीड के थ्रू क्या किया, इनकम का ट्रांसफर कर दिया बेटा। क्या कर दिया? Transfer of income. अच्छा मैं एक बात बताऊं, ये इनकम कौन से असेट से आ रही थी? हाउस प्रॉपर्टी से। नोटिस करना, उसने हाउस प्रॉपर्टी वाइफ के नाम नहीं करी, हाउस प्रॉपर्टी अभी भी मिस्टर ए के ही नाम है। उसने हाउस प्रॉपर्टी से आने वाली इनकम वाइफ के नाम करी है, मतलब transfer of income without transfer of asset. उसने, याद रखना, उसने हाउस प्रॉपर्टी वाइफ के नाम नहीं करी है, उसने हाउस प्रॉपर्टी से आने वाली इनकम वाइफ के नाम करी है। बात पहले बताओ, समझ आइए वाली सबको, ठीक है। अब इससे मुझे बताओ, इससे बेनिफिट मिसेज ए को क्या हुआ? अब बताओ मिसेज ए की, मुझे एक बात बताओ, मिसेज ए की इनकम अब कितनी हो गई? इनकम हो गई मिसेज ए की ये 5 लाख। अब मिसेज ए की इनकम हो गई तो इनकम हो गई मिसेज ए की 5 लाख। चलो एक काम करो जरा, टैक्स निकाल दो 5 लाख रुपए पे, tax on rupees 5 lakh. Suppose Mrs A की एज 60 से कम है तो 5 लाख पे टैक्स आता है, 2.5 लाख रुपए तक तो निल आ गया, अप टू 2.5 लाख निल, 2.5 लाख से 5 लाख तक 5%, मतलब 2.5 लाख पे 5%, 12,500 रुपए का टैक्स, ठीक है। तो मिसेज ए का टैक्स बना 12,500 रुपए। और आपको याद है रिबेट भी मिलती है अंडर सेक्शन 87A, इसमें से माइनस होगी रिबेट 87A की। कितनी थी रिबेट? अमाउंट ऑफ टैक्स 12,500 और 12,500 which ever is less. तो लो पूरी रिबेट मिल गई 12,500 की। तो बताओ कि मिसेज ए के हैंड्स में कितना टैक्स पड़ा बेटा? निल।
मिसेज ए के हैंड्स में कितना टैक्स बचा? बना नील। तो एक बात बताओ, अगर मिस्टर ए इस इनकम को अपने हैंड्स में शामिल करता तो उसे इस इनकम पे बेटा देना पड़ जाता एक लाख छप्पन हजार रुपए का टैक्स। ये देना पड़ जाता किसको? मिस्टर ए को, अगर वो इस इनकम को अपने हैंड्स में शामिल करता। लेकिन सिर्फ एक डीड बनाने की मदद से, एक डीड बनाने की वजह से वाइफ के हैंड्स में कितना टैक्स बन रहा है बेटा? नील। तो सीधे सीधे बताओ, सीधे सीधे मिस्टर ए को टैक्स सेविंग्स, मिस्टर ए को टैक्स सेविंग्स कितने रुपए की हो गई? एक लाख छप्पन हजार रुपए की बेटा क्या हो गई मिस्टर ए को टैक्स में बचत। सिर्फ किस वजह से? एक डीड बनाने की वजह से मिस्टर ए को टैक्स में बचत हो गई एक लाख छप्पन हजार रुपए की। बेटा बात पहले बताओ, समझ आइए सबको? तो पता है अब इनकम टैक्स, अब गवर्नमेंट ने एक बात सोची, गवर्नमेंट ने कहा अगर हमने लोगों को ये करने का, ये करना अलाउ कर दिया तो आप विश्वास मान के चलो बेटा गवर्नमेंट के हाथ में एक रुपए टैक्स का नहीं आएगा। अगर गवर्नमेंट ये चीज अलाउ कर दे, मतलब अगर गवर्नमेंट कह देना कि भैया आप अपनी इनकम जिसको मर्जी ट्रांसफर करो विदाउट ट्रांसफर ऑफ असेट, तो आप सोच के देखना। समझाऊं एक बार, लिखना मत, वैसे एक बात सोचो, मैं ए हूं, मेरे घर में चार लोग हैं, फादर, एग्जांपल दे रहा हूं सिर्फ, मदर, स्पाउस, वाइफ, वाइफ और बेटा सन। अब सोचो अगर गवर्नमेंट कह दे कि आप अपनी इनकम जिसको मर्जी ट्रांसफर कर सकते हो, तो मैं क्या करूंगा? मैं अपनी थोड़ी इनकम फादर के नाम पे ट्रांसफर कर दूंगा, थोड़ी इनकम मदर के नाम पे ट्रांसफर कर दूंगा, थोड़ी वाइफ के नाम पे ट्रांसफर कर दूंगा, थोड़ी सन के नाम पे ट्रांसफर कर दूंगा। इस बेटा सिंपल वर्ड्स में अगर गवर्नमेंट मुझे अलाउ कर दे Diversion of income, this is known as diversion of income. अगर गवर्नमेंट मुझे डाइवर्जन ऑफ इनकम अलाउ कर दे तो विश्वास मान के चलना बेटा, गवर्नमेंट को टैक्स के नाम पे एक रुपया भी रिसीव नहीं होगा। तो गवर्नमेंट ने कहा हम आपको ये चीज अलाउ नहीं कर सकते। मतलब मैं काम की बात पे आ रहा हूं, मतलब अगर आपने किसी पर्सन को, किसी भी पर्सन को अगर आपने इनकम ट्रांसफर करी और जिस असेट से वो इनकम आ रही है वो असेट ट्रांसफर नहीं करा है, तो याद रखना क्लबिंग प्रोविजन सेक्शन 60 क्या कर जाएगा, अप्लाई। और पता है ये सेक्शन 60 कहता क्या है? सुनो सुनो मेरी बात। सेक्शन 60 कहता है, लिखना मेरी बात, एज पर सेक्शन 60, सेक्शन 60 कहता है अगर आपने किसी पर्सन को इनकम ट्रांसफर करी और जिस असेट से वो इनकम आ रही है वो असेट ट्रांसफर नहीं करा, तो वो इनकम ट्रांसफरी के हैंड्स में टैक्सेबल नहीं होगी। किसके हैंड्स में टैक्सेबल नहीं होगी? ट्रांसफरी के हैंड्स में टैक्सेबल नहीं होगी, बल्कि वो इनकम ट्रांसफरर के हैंड्स में ही क्या होगी, टैक्सेबल। तो इस वाले केस में एक बार बता दोगे जरा, ए कौन है? ए है बेटा ट्रांसफरर। कौन है ए? ट्रांसफरर। और मिसेस ए कौन है? ट्रांसफरी। तो सेक्शन 60 कहता है अगर आपने किसी पर्सन को इनकम ट्रांसफर करी और जिस असेट से वो इनकम आ रही है वो असेट ट्रांसफर नहीं करा, तो उस इनकम पे टैक्स ट्रांसफर ही नहीं देगा, उस इनकम पे टैक्स ट्रांसफर ही नहीं देगा, बल्कि ट्रांसफरर को ही उस इनकम पे टैक्स देना पड़ेगा। यानी वो इनकम किसके हैंड्स में टैक्सेबल होगी? मिस्टर ए के हैंड्स में ही क्या होगी, टैक्सेबल। तो लिखना as per section 60 income shall not be taxable in hands of transferee. Instead, instead, instead it will be clubbed, it will be clubbed in hands of transferor. वो इनकम ट्रांसफरर के हैंड्स में ही बेटा क्या हो जाएगी, टैक्सेबल हो जाएगी। तो बेसिकली ना लोग टैक्स इवेजन के क्या ढूंढ रहे हैं बेटा, तरीके, और गवर्नमेंट उन तरीकों को, उन रास्तों को बंद कर रही है। तो सेक्शन 60 ऐसा ही एक सेक्शन है जो टैक्स इवेजन के रास्ते को बेटा बंद कर रहा है। मेरे ख्याल से क्लियर हुआ। सम अप कर दूँ एक बार, क्या कह रहा है सेक्शन 60? बेटा सेक्शन 60 कहता है अगर आपने किसी पर्सन को इनकम ट्रांसफर करी और जिस असेट से वो इनकम आ रही है वो असेट ट्रांसफर नहीं करा, तो उस इनकम पे टैक्स ट्रांसफर ही नहीं देगा, उस इनकम पे टैक्स ट्रांसफरर को ही देना पड़ेगा। This is your section 60। Copy कर लो, छोटा सा सेक्शन था। फिर अगले सेक्शन पे आते हैं। मेरे ख्याल से कंसेप्ट ये वाला सेक्शन 60 का बेटा क्लियर हुआ सबको। चलो कॉपी कर लो। फिर मैं आपको एक अगला सेक्शन कराता हूं, सेक्शन 61। चलो करें, आ जाओ बेटा नेक्स्ट सेक्शन पे आ जाओ। देखो अगला है सेक्शन 61। अब सुनना मेरी बात बेटा, सेक्शन 61 बेटा अब हम करेंगे सेक्शन 61, ठीक है, और एक हम करेंगे बेटा सेक्शन 62, ठीक है, ये सब रिलेटेड है आपस में, और फिर हम करेंगे बेटा सेक्शन 63। तो तीन सेक्शंस करेंगे। आ जाओ मेरे साथ साथ। देखो चलो बेटा हेडिंग लिखो, ट्रांसफर ऑफ असेट्स।
Transfer of assets, दो पार्ट्स में से डिवाइड करना, revocable transfer, irrevocable transfer. Irrevocable transfer. बेटा रिवोकेबल ट्रांसफर है सेक्शन 61 और इरिवोकेबल ट्रांसफर है सेक्शन 62। ध्यान से मेरी बात बेटा सुनिए। देखो बेटा एक बात याद रखना, अभी हमने सेक्शन 60 में हमने क्या डिस्कस करा, मैं एक बार दोबारा बता रहा हूं। सेक्शन 60 कहता है अगर आपने, अगर आपने किसी पर्सन को इनकम ट्रांसफर करी और उस असेट से आने वाला इनकम जिस असेट से आ रही है वो असेट आपने ट्रांसफर नहीं करा, तो वो इनकम टैक्सेबल ट्रांसफरी के हैंड्स में नहीं होगी बेटे, वो टैक्सेबल होगी in the hands of transferor, है ना। तो इसका मतलब जो सेक्शन 60 था वो कहता था इनकम का ट्रांसफर हुआ है, जिस असेट से वो इनकम आ रही है उस असेट का ट्रांसफर नहीं हुआ है, सिर्फ इनकम का ट्रांसफर हुआ है, असेट का ट्रांसफर नहीं हुआ है। अब जो सेक्शन, जो केस अब हम पढ़ेंगे उसमें बताओ किसका ट्रांसफर हो गया, असेट का ही ट्रांसफर हो गया है। तो सेक्शन 60 बात करता था इनकम का ट्रांसफर हुआ है, असेट का नहीं हुआ है। अब जो हम पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे असेट का ही क्या हो गया बेटा, ट्रांसफर। बेटा ट्रांसफर ना दो तरीके का होता है, एक होता है रिवोकेबल ट्रांसफर और दूसरा होता है बेटा इरिवोकेबल ट्रांसफर। अब क्या होता है डिफरेंस बेटा बिटवीन रिवोकेबल एंड इरिवोकेबल, वो हम थोड़ा समझेंगे। ध्यान से मेरी बात सुननी है सबने।
आओ बेटा, पता है बेटा पहले ना रिवोकेबल की उन्होंने ना डेफिनेशन दे रखी है, ये देखो, फिर मैं समझाऊंगा, पहले पढ़ते हैं। रिवोकेबल की ना उन्होंने डेफिनेशन दे रखी है सेक्शन 63 में, when a transfer is revocable. ठीक है, देखो रिवोकेबल कब कहा जाएगा, if it contains, if it contains any provision, अगर उसमें कोई प्रोविजन है फॉर रीट्रांसफर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ऑफ होल और part of the income और assets to the transferor during life time of the beneficiary और transferee as the case may be. Revocable समझ लेंगे, इरिवोकेबल अपने आप बेटा हो जाएगा। सुनो, थोड़ी स्पेस छोड़ दो, दो तीन लाइनें छोड़ देना, जरा समझते हैं। What is revocable transfer? अच्छा, revocable transfer is defined under section 63. What is revocable transfer? It is defined under section 63. चलो बेटा समझते हैं what is revocable transfer. देखो मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगा। मिस्टर ए, मिस्टर ए और मिस्टर बी, ठीक है, ये है ट्रांसफरर और ये है ट्रांसफरी। देखो अब पता है मिस्टर ए ने क्या करा, मिस्टर ए ने ना मिस्टर बी को अपना एक असेट ट्रांसफर किया। मिस्टर ए ने मिस्टर बी को बेटा अपना एक असेट क्या करा, ट्रांसफर किया। तो ऑब्वियस सी बात है, जब असेट ट्रांसफर होगा ना तो असेट से आने वाली जो इनकम है वो भी क्या हो जाती है बेटा, ट्रांसफर हो जाती है। पता है बेटा अब उसने क्या करा, उसने जो ट्रांसफर डीड बनाई ना, क्या बनाई उसने, ट्रांसफर डीड।
दोनों ने जो डीड बनाई है उस डीड में पता है क्लॉज क्या लिखा हुआ है? एक क्लॉज लिखा गया उस डीड में, this asset shall retransfer, this asset shall retransfer back to Mister A. This asset shall retransfer back to Mister A on expiry of 3 years. This asset shall retransfer back to Mr. A on expiry of 3 years. पता है, सुनो, अब मिस्टर ए ने ना ट्रांसफर डीड में क्लॉज क्या डलवाया कि मैं अपना असेट मिस्टर बी को ट्रांसफर कर रहा हूं, ठीक है, मतलब आज से इस असेट का ओनर मैं नहीं हूं, आज से इस असेट का ओनर मिस्टर बी है और वो ही इस असेट का ओनर रहेगा अगले 3 साल तक। तो हम इसे अंडरलाइन करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, वो ही इस असेट का ओनर रहेगा अगले 3 साल तक। गवर्नमेंट ने पूछा, हाँ भाई 3 साल के बाद क्या होगा? ए ने कहा 3 साल के बाद क्या होना है, ये असेट वापस से, वापस से मेरे पास आ जाएगा। देखो क्या लिखा हुआ है, this asset shall retransfer back to Mister A. तो ये असेट 3 साल के बाद वापस से मेरे पास आ जाएगा। ठीक है, बात समझ आ रही है सबको? तो मैं एक बार दोबारा बोल रहा हूं, ए ने अपना एक असेट बी को ट्रांसफर किया और उसमें एक क्लॉज डलवा दिया कि आज से मैं इस असेट का ओनर नहीं हूं, आज से मिस्टर बी इस असेट का ओनर है और वो ही ओनर रहेगा अगले 3 साल तक। 3 साल के बाद ये असेट वापस से घूम फिर के मेरे पास आ जाएगा। ठीक है, अब हुआ क्या, इससे फायदा मिस्टर ए को कि अगले 3 साल के लिए, अगले 3 साल के लिए इनकम, जब असेट ही मिस्टर बी का हो गया तो इनकम भी किसके हैंड में टैक्सेबल होगी, मिस्टर बी के हैंड्स में। तो बेसिकली ना ए ने 3 साल के लिए, 3 साल के लिए गवर्नमेंट की आंखों में बेटा धूल झोंक दी है ना भाई। जिस इनकम पे कायदे में टैक्स ए को देना चाहिए था वो सिर्फ इस ट्रांसफर डीड की वजह से अब टैक्स कौन देगा, मिस्टर बी देगा। पहले तो अब बात समझ आई, कोई दिक्कत पता है बेटा, इस ट्रांसफर को हम, इस ट्रांसफर को, इस ट्रांसफर को हम बेटा नाम देते हैं रिवोकेबल ट्रांसफर। अच्छा, वैसे आपने रिवोकेबल का मतलब, रेवोकेशन का मतलब आपने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी पढ़ा हुआ है, सीपी इसमें फाउंडेशन में आपके, और अगर आपको याद हो, कुछ याद है क्या मतलब था रेवोकेशन का, रिवोकेबल का? मैं आपको बताता हूं बेटा। बेटा रिवोकेबल का मतलब होता है वापस लेना, वापस लेना, यानी विड्रॉ करना, विड्रॉ करना, ठीक है। तो यहां पर नोटिस करो, यहां पर मैंने असेट बी को सिर्फ कितने साल के लिए दिया? तीन साल के। तीन साल के बाद वापस से वो असेट घूम फिर के बेटा मेरे पास ही आ जाएगा। मतलब तीन साल के बाद this transfer will revoke, withdraw हो जाएगा और वापस से उस असेट का ओनर मैं ही कहलाऊंगा। पक्का? इसे हम कहते हैं बेटा रेवोकेबल ट्रांसफर। तीन साल के बाद ये असेट वापस से मेरे पास आ जाएगा और जो ट्रांसफर डीड मैंने बनाई थी वो विड्रॉ हो जाएगी, मतलब वापस से इस असेट का ओनर मैं ही कहलाऊंगा। इसे कहते हैं बेटा रेवोकेबल ट्रांसफर। और मैं आपको एक बात बताऊं, गवर्नमेंट ने क्या कहा? गवर्नमेंट ने कहा कि जब आप, सुनना ध्यान से, जब आप रिवोकेबल ट्रांसफर करते हो ना, रिवोकेबल ट्रांसफर, तो आपका इंटेंशन, आपका इंटेंशन सिर्फ और सिर्फ एक ही होता है, और वो क्या है? गवर्नमेंट की आंखों में धूल झोंकना। आपका इंटेंशन बस होता है टैक्स को इवेड करने का, इसके अलावा दूसरा आपका कोई इंटेंशन नहीं होता है in case of revocable transfer. तो मुझे बताओ, रेवोकेबल ट्रांसफर के केस में असेसी का इंटेंशन बेटा सिर्फ होता है टैक्स इवेजन, टैक्स की चोरी करने का इंटेंशन है आपका, और वो हम होने नहीं देंगे। तो गवर्नमेंट ने क्या करा? क्लबिंग प्रोविजंस अप्लाई कर दिए। Clubbing provisions shall apply. Clubbing provisions बेटा अप्लाई कर जाएंगे, और क्लबिंग प्रोविजन में income, income ट्रांसफरी के हैंड्स में टैक्सेबल नहीं होती है। इनकम किसके हैंड्स में टैक्सेबल होती है? ट्रांसफरर के हैंड्स में। कौन है यहाँ पर ट्रांसफरर? तो बेटा इनकम टैक्सेबल होगी मिस्टर बी के हैंड्स में नहीं, मिस्टर ए के हैंड्स में टैक्सेबल होगी, क्योंकि आपकी इंटेंशन किसको धोखा देने की थी? सरकार को धोखा देने की थी। तो लिखो यहाँ पर income will be taxable in hands of, किसके हैंड्स में? इनकम ट्रांसफरर के हैंड्स में ही बच्चे क्या होगी? टैक्सेबल। कॉपी करो पहले इतना, फिर आगे चलते हैं। मेरे ख्याल से बेटा समझ आया सबको। फिर आपको एक केस देता हूं इरिवोकेबल का। लो बेटा कॉपी कर लो। याद रखना रिवोकेबल ट्रांसफर के केस में इनकम ट्रांसफरी के नहीं बल्कि ट्रांसफरर के हैंड्स में ही क्या होगी? टैक्सेबल। करो कॉपी। ठीक है बच्चे, चलो आ जाओ। अब आपको करवाता हूं इरिवोकेबल ट्रांसफर, उसका भी एग्जांपल से पढ़ेंगे। देखो बेटा, फिर ये इरिवोकेबल ट्रांसफर क्या होता है ध्यान से समझना और ना इंटेंशन देखना मेरी। इरिवोकेबल ट्रांसफर देखो एग्जांपल अज्यूम करो मिस्टर ए है फादर और मिस्टर बी है सन। ठीक है, अब पता है हुआ क्या, ये जो सन था ना ये काफी बिगड़ा हुआ है, खर्चा वगैरह बहुत करता है, पैसे की अहमियत को समझता नहीं। फादर इसके बहुत रिच है। अब फादर ने एक तरीका अपने सन को लाइन पे लाने का एक तरीका क्या सोचा, फादर ने बनाई एक ट्रस्ट। क्या बनाई फादर ने? एक ट्रस्ट। ठीक है, फादर ने क्या करा, उस ट्रस्ट के नाम पे अपने कुछ असेट्स क्या कर दिए बेटा, ट्रांसफर। तो यहाँ पर लिखते हैं ट्रांसफर ऑफ असेट्स।
फादर ने ट्रस्ट के नाम पे अपने कुछ असेट्स क्या कर दिए, ट्रांसफर। लेकिन बेटा फादर ने ना एक कंडीशन लगाई। फादर ने कंडीशन क्या लगाई? फादर ने कहा कि मैं ये असेट्स, मैं ये असेट्स ट्रस्ट को क्यों ट्रांसफर कर रहा हूं, ताकि इन, इस प्रॉपर्टी में से ट्रस्ट हर महीने पंद्रह हजार रुपए मेरे बेटे को देती रहे घर खर्च के लिए। मतलब कंडीशन क्या है, दिस प्रॉपर्टी, सिंपल लिख रहा हूं, this property is to be utilised for benefit of son. This property is to be utilized for benefit of son. तो मेरे को बताओ ट्रस्ट इस प्रॉपर्टी में से हर महीने सन को कितने रुपए देगा? पंद्रह हजार रुपए पर मंथ देगा for his personal expenses, for his personal expenses. मेरे ख्याल से बच्चे बात समझ आई पक्का? चलो कॉपी करो पहले इतना। तो मिस्टर ए, ए ने एक ट्रस्ट बनाई, उस ट्रस्ट के नाम पे अपनी कुछ प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी, शर्त लगाई कि प्रॉपर्टी यूटिलाइज होगी उसके सन के बेनिफिट के लिए, और ट्रस्ट हर महीने सन को पंद्रह हजार रुपए देगा उसके जेब खर्च के लिए। तो बेटा यहां पर भी अगर देखें तो तीन पार्टी मुझे नजर आती है यहां पर। मिस्टर ए तो हो गया बेटा ट्रांसफरर, मिस्टर ए तो हो गया ट्रांसफरर, ठीक है बेटा। ट्रस्ट, ट्रस्ट कहलाएगी ट्रांसफरी, ट्रस्ट क्या कहलाएगी? ट्रांसफरी। और रही बात सन की, तो अपने आप बता सकते हो आप, ए, ए और ट्रस्ट के बीच का जो कॉन्ट्रैक्ट था उसका बेनिफिट किसको हो रहा है? सन को। तो सन बेटा कहलाता है इस कॉन्ट्रैक्ट का बेनिफिशियरी। सन इस कॉन्ट्रैक्ट का क्या कहलाता है? बेनिफिशियरी। बात मेरे को बताओ, समझ आई पक्का? अब पता है इसमें क्या होता है, ध्यान से सुनना, सुनो। अब पता है मिस्टर ए ने क्या कहा, ध्यान से सुनना। मिस्टर ए ने क्या कहा, ध्यान से सुनना। मिस्टर ए ने कहा कि मैं ये प्रॉपर्टी ट्रस्ट को ट्रांसफर कर रहा हूं फॉर एवर, बात समझना, डिफरेंस नोटिस करना। मैं अपनी ये प्रॉपर्टी ट्रस्ट के नाम पे कर रहा हूँ हमेशा के लिए। हमेशा के लिए मतलब पता है बेटा क्या होता है? मतलब, मतलब ये प्रॉपर्टी ट्रस्ट के नाम पे रहेगी फॉर एवर। और पता है फॉर एवर का मतलब ये नहीं होता मतलब इन्फिनिटी तक, ऐसा नहीं है। ये प्रॉपर्टी पहले एक बार, एक बार मेरे को बताओ, चलो ये प्रॉपर्टी ट्रस्ट को क्यों दी गई थी? सन के बेनिफिट के लिए। तो ऑब्वियस सी बात है ना, ये प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी ट्रस्ट के पास रहेगी भी कब तक? जब तक सन जिंदा है। एक बार सन की डेथ हो गई ना, मतलब बेनिफिशियरी की डेथ हो गई, तो ये वा-, प्रॉपर्टी वापस से किसके पास आ जाती है बेटा? ट्रांसफरर के हैंड्स में ही आ जाती है। लेकिन हां, जब तक बेनिफिशियरी जिंदा है, 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल, तब तक ये प्रॉपर्टी बेटा किसके नाम पे रहेगी? ट्रस्ट के नाम पे ही रहेगी। तो मुझे बताओ, यहां पर लिखना जरा, ये जो असेट है, this asset, this asset shall not retransfer back to Mister A during lifetime of beneficiary. तो याद रखना ये असेट मिस्टर ए के पास अब वापस कभी नहीं आएगा जब तक बेनिफिशियरी जिंदा है। हाँ, बेनिफिशियरी की डेथ हो गई तो ऑब्वियस सी बात है, आपने ये प्रॉपर्टी बेनिफिशियरी के बेनिफिट के लिए दी थी, अब जब बेनिफिशियरी ही मर गया तो वो प्रॉपर्टी वापस से घूम के किसके पास आ जाएगी बेटा? ट्रस्ट के पास ही आ जाएगी। अभी सुनना, अंडरलाइन करना इस लाइन को, इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है बेटा। अब ना मेरी एक बात समझो, अब मेरी एक बात समझो, सुनो तो मुझे ना अब अगर मैं रिवोकेबल ट्रांसफर और इररिवोकेबल ट्रांसफर में बच्चे मैं डिफरेंस देखूं, ठीक है, तो मुझे पता है डिफरेंस क्या समझ आता है बेटा। रिवोकेबल ट्रांसफर में ना, रिवोकेबल ट्रांसफर में असेट का जो रीट्रांसफर होता है ना, मैं दोबारा बोल रहा हूं, रिवोकेबल ट्रांसफर में असेट का जो रीट्रांसफर होता है वो during life time of beneficiary या ट्रांसफरी होता है, जबकि इरिवोकेबल ट्रांसफर में रीट्रांसफर होता है लेकिन बेनिफिशरी के जीते जी रीट्रांसफर नहीं होगा। हाँ, बेनिफिशरी ट्रांसफरी के मरने के बाद रीट्रांसफर होगा। तो पता है दोनों में बेसिक डिफरेंस यही है। मुझे बताओ ये वाला केस कौन सा है? This is a case of irrevocable transfer. ये केस है आपका इरिवोकेबल ट्रांसफर का, ये केस है इरिवोकेबल ट्रांसफर का। अगर मैं पूछूँ आपसे दोनों में, सुनो, दोनों में एक लिखना मत, दोनों में रिवोकेबल में और बेटा इरिवोकेबल में बेटा बेसिक डिफरेंस क्या है मुझे ये बताओ। पता है रिवोकेबल में भी रीट्रांसफर होता है, असेट का क्या होता है? रीट्रांसफर। इरिवोकेबल में भी असेट का रीट्रांसफर होता है, लेकिन कब होता है वो इंपॉर्टेंट है। रिवोकेबल में रीट्रांसफर होता है during life time of beneficiary या ट्रांसफरी, और इरिवोकेबल में बेटा रीट्रांसफर होता है after, after death of transferee oblique beneficiary. तो बेटा दोनों में ना बेसिक अगर आप डिफरेंस देखो तो बेसिक डिफरेंस ना इंटेंशन का ही तो है भाई। रिवोकेबल ट्रांसफर में आपका इंटेंशन टैक्स इवेजन का था, लेकिन इरिवोकेबल ट्रांसफर में आपका इंटेंशन टैक्स इवेजन का नहीं है। आप बस अपने सन को अपनी प्रॉपर्टी का कुछ बेनिफिट देना चाहते हो, ठीक है। तो दोनों केस में ना आपकी इंटेंशन का डिफरेंस है।
तो मुझे अपने आप बताओ, अगर रिवोकेबल ट्रांसफर है तो गवर्नमेंट ने क्लबिंग प्रोविजंस को बेटा क्या करा था? अप्लाई करा था। अगर रिवोकेबल ट्रांसफर है तो गवर्नमेंट ने क्लबिंग प्रोविजंस को क्या करा था? अप्लाई। और गवर्नमेंट ने कहा था इनकम ट्रांसफरर के हैंड्स में ही टैक्सेबल होगी क्योंकि मोटिव आपका टैक्स इवेजन का है। जबकि, जबकि बेटा इररिवोकेबल ट्रांसफर में गवर्नमेंट ने कहा आपका मोटिव, आपका मोटिव टैक्स इवेजन का नहीं है, इसीलिए हम क्लबिंग प्रोविजंस को अप्लाई नहीं करेंगे। Clubbing provisions shall not apply. और क्योंकि क्लबिंग प्रोविजंस अप्लाई नहीं हो रहे हैं तो इनकम किसके हैंड्स में टैक्सेबल होगी? ट्रांसफरी के हैंड्स में ही टैक्सेबल होगी। Income will be taxable in hands of transferee. वो इनकम ट्रांसफरी के हैंड्स में ही बच्चे क्या होगी? टैक्सेबल। मेरे ख्याल से डिफरेंस दोनों में क्लियर हुआ बेटा सबको, ठीक है। तो ये आपका ना सेक्शन 60 कवर किया, 61, 62, 63, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करते हैं। इतना कॉपी कर लो, कर लिया बच्चे सबने कॉपी, ठीक है। चलो बाकी बेटा नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। Thank you.